बीते दिनों से चल रहा इजराइल और फिलिस्तीन का युद्ध अब चार महीने से ज़्यादा हो चुके हैं, लेकिन आसार अब युद्ध विराम के नज़र आ रहे हैं। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. युद्ध विराम के आसार तो नजर आ रहे हैं, लेकिन वहीं इजराइल के जो सैनिक हैं वो बेहद ही क्रूर क्रूर होते जा रहे हैं। जो इजराइल के सैनिक हैं वो इस हद तक गिर चुके हैं कि फिलिस्तीन के नागरिकों को मारते हुए नजर आ रहे हैं। वो फिलिस्तीन के नागरिकों को मार रहे हैं और फिर जश्न मना रहे हैं, नाचते हुए नजर आ रहे हैं। ये वीडियो आपको एक्स के पोस्ट पर दिख जाएगी कि किस तरीके से उनको लोगों को मारने में खुशी मिल रही है, फिलिस्तीन के नागरिकों को किस तरीके से मारा जा रहा है। जो इजराइल के सैनिक है, युद्ध विराम तो लगता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन इजराइल के सैनिक हार नहीं मान रहे हैं, फिलिस्तीन के नागरिकों को बर्बरता दिखा रहे हैं और बहुत बुरी तरीके से मार रहे हैं और उसके बाद उनको खुशी मिल रही है मार के। मतलब आप सोचिए तो किस तरीके से मतलब इजराइल के जो सैनिक है उनमें इंसानियत रही ही नहीं है, मतलब मार के वो नाचते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन उसके बाद अगर देखा जाए तो हमास जो है वो इजराइल पर भारी पड़ रहा है। इसका बदला हमास जो है वो इजराइल के सैनिकों को मार कर ले रहा है। जो इजराइल के सैनिकों को उसको हमास ने पहले जो है इजराइल के जो सैनिक है वो फिलिस्तीन के लोगों को मारते हैं, लेकिन हमास इस चीज़ का बदला लेता है। हमास जो है वो एक घेराबंदी करके बैरिगेट लगा के फिर इजराइल के सैनिकों को मारता है कि जिस तरीके से उसने फिलिस्तीन के जो नागरिक हैं और जो परिवार है उसको जो मारा है, उसके बदले की आग में हमास जो है वो इजराइल के सैनिकों को मारता है। क्योंकि हमास जो है अब इजराइल पे भारी पड़ रहा है। जहां इजराइल जिस तरीके से चीज़ें दिखा रहा था कि हम जो है ये जो जंग है, ये जो युद्ध है, ये जीत के रहेंगे, वहीं अब चीज़ें जो हैं वो कहीं बदलती हुई नजर आ रही हैं, इजराइल हारता हुआ नजर आ रहा है। ये जो युद्ध है जो चार महीने से चल रहा है, इस युद्ध जो ये लड़ाई जो चल रही है, जो बीस देशों की लड़ाई है, लेकिन इस लड़ाई में जो है आम आदमी पिस रहा है। लेकिन लगातार जो है इस लड़ाई में आम आदमी पिस रहा है, महिलाओं पे बर्बरता की जा रही है, बच्चों पे बर्बरता की जा रही है। और जो ये पूरे युद्ध में लगातार जो है एक्स पे पोस्ट करके लोग लिख रहे हैं, अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं, हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। इसमें मारिया एम जेड एन लिखती हैं कि भूख क्या होती है, बच्ची समझ रही होगी गाजा पट्टी की एक छोटी बच्ची खाने के लिए कतार में इंतजार करते वक्त भूख से रो रही है। जिस तरीके से ये युद्ध चल रहा है, इसमें जो बच्चे तक है, बच्चे तक पे बर्बरता की जा रही है कि उनके पास खाने तक के जो चीजें सामान नहीं है। और इसके बाद सबा एक्स पे पोस्ट करके लिखती है कि गाजा की मस्जिद पर इजराइल का हमला, शहीदों के खून में डूबा कुरान, अल्लाह और उसके रसूल से प्यार का दम भरने वाले मुस्लिम दुनिया के नौजवानों कहाँ हो तुम। गाजा से जो वीडियो वायरल हो रही है उसे साझा करने के लिए Twiter भी परमिशन नहीं दे रहा है कि इस तरीके की वीडियो वायरल हो रही है कि अब Twiter भी इसमें परमिशन नहीं दे रहा है। मतलब आप देख सोचिए कि इजराइल जो है किस तरीके की बर्बरता कर रहा है फिलिस्तीन पे, कि इजराइल का जो हमला, जो इजराइल जो हमला कर रहा है फिलिस्तीन के लोगों पे, उसमें जो खून में डूबा कुरान है, इस तरीके की वीडियो सामने आ रही है जो एक्स भी अलाउड नहीं कर रहा है पोस्ट करने के लिए। लेकिन इसी पे सबा ने चीजें लिख के बताई हैं। उसके बाद इस पे इमरान खान लिखते हैं, गाजा में साफ पानी की भारी कमी के कारण एक फिलिस्तीनी बच्चा गंदा बारिश का पानी पीता है, हैशटैग जेनो, गाजा जेनोसाइड।
मतलब लगातार जो है बच्चों पर जिस तरीके से चीजें नजर आ रही है, बच्चों पर बर्बरता तक की जा रही है कि बच्चों के पास पीने तक का जो है साफ पानी नहीं है, बच्चे को किस तरीके से बारिश का गंदा पानी पीना पड़ रहा है, इस तरीके की बर्बरता करी हुई नजर आ रही है। लेकिन इस युद्ध में कब तक जो है युद्ध विराम लग पाएगा, अभी तक का पूरा चीजें नजर नहीं आई है, लेकिन आसार यही आ रहे युद्ध विराम तो लगेगा, लेकिन जिस तरीके से बच्चे, महिलाएं और आम आदमी लोग इस युद्ध में पिस रहे हैं वो साफ तौर पर देखा जा सकता है। जो इजराइल है वो हार मानने को तैयार नहीं है, लेकिन इजराइल जो है, लेकिन इजराइल पे हमास भारी पड़ रहा है लगातार अगर देखा जाए तो, क्योंकि हमास जो है, जो हमास जो है फिलिस्तीन के नागरिकों को बदला लेते हुए नजर आ रहा है। हमास ने पहले ही कहा था कि अगर इस तरह की चीजें हमारे नागरिकों को परेशान करा जाएगा, बर्बरता दिखाई जाएगी, मारा जाएगा, तो हम इसका बदला जरूर लेंगे। वहीं हमास जो है, जो इजराइल के सैनिक सैनिक हैं उनको एक बैरिगेटिंग करके एक गुट में उनको मारा जा रहा है। जो इजराइल ने फिलिस्तीन के नागरिकों को मारा था, अब उसका बदला हमास लेता हुआ नजर आ रहा है। और हमास के साथ हजबुल्लाह हूती भी इसमें अब नजर आ रहे हैं कि हजबुल्लाह हूती भी इसके साथ हैं। इस तरीके से इजराइल जो है, इस पे अब परवेज लिखते हैं कि गाजा एक खूबसूरत शहर को गासिब इजराइल ने तबाह कर दिया है। मतलब इजराइल इस हद तक बढ़ गया कि उसने एक पूरे शहर को तबाह कर दिया है, लेकिन फिर भी युद्ध विराम लगने को नहीं आ रहा है। और नेतन्याहू की सनक इस तरीके से इस कदर बढ़ चुकी है कि जो आम आम लोग जो है, आम फिलिस्तीनी या आम इजराइल की बात करें, दोनों ही इसमें पिस रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी जो नेतन्याहू है वो इस युद्ध में विराम लगने को नहीं आ रहे। वहीं तमाम अगर चीजें देखी जाए तो हमास जो है वो इजराइल पर भारी पड़ रहा है, जहां पे इजराइल कह रहा था कि इस युद्ध का जो फैसला होगा हमारे ही हक में आएगा, लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो फैसला जो है हमास के हक में चलता हुआ नजर आ रहा है। इसमें इमरान खान लिखते हैं, इजरायली कब्जे वाली 603वीं लड़ाकू इंजीनियरिंग बटालियन ने एक वीडियो प्रकाशित किया जिसमें दक्षिणी गाजा के खान यूनिस में एक मस्जिद और दसियों आवासीय इमारतों को उड़ाते हुए दिखाया गया है। हैशटैग गाजा जेनोसाइड। और उसके बाद इसमें मिश्रा अमरेश लिखते हैं कि पिछले तीन दिनों में गाजा में हमास फिलिस्तीन प्रतिरोध ने सत्रह सैन्य अभियान चलाए, पंद्रह आईडीएफ सैनिकों को बिल्कुल नजदीक से मार गिराया, तैतालीस आईडीएफ वाहनों को नष्ट कर दिया, चार ड्रोन विमान जब्त किए गए हैं और आसपास की बस्तियों पर तीन बार बमबारी की। हैशटैग फ्री पैलेस्टाइन। लगातार इसमें लोग जो हैं फिल, फिलिस्तीन का साथ देते हुए नजर आ रहे हैं, फिलिस्तीन के साथ है कि फिलिस्तीन कब आजाद होगा। हैशटैग फ्री पैलेस्टाइन के लगातार नारे लगते हुए दिखाई दे रहे होंगे आप लोगों को, और लोग इसमें प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं कि किस तरीके से जो युद्ध है, इस युद्ध इस युद्ध में विराम लगना चाहिए, युद्ध विराम लगना चाहिए, क्योंकि लगातार जो है इसमें जो युद्ध चल रहा है बीते चार महीनों से, चार महीने यानी जो 2023 से युद्ध जो स्टार्ट हुआ था 2024 आ चुका है, लेकिन अब तक इस युद्ध में कुछ विराम लगता हुआ नजर नहीं आया। और जो आम नागरिक हैं, आम नागरिक, आम महिलाएं और आम जो बच्चे हैं, उस पर चीजें बर्बरता करते हुए नजर आ रही हैं कि मतलब एक बच्चा जो है उसको, उसके पास पानी भी पीने को नहीं है, उसको बारिश का गंदा पानी पीना तक पड़ रहा है। मतलब इस तरीके की चीजें अब नजर आ रही हैं इसमें। उसके बाद एक और चीज है कि इस पे एक्स पे पोस्ट करके मिश्रा अमरेश लिखते हैं कि एक पैलेस्तीन मर्द हथकड़ी पहने कपड़े उतरे हुए गाजा शहर के एक स्कूल के अंदर यातना सहने के बावजूद आईडीएफ सैनिकों को घूर रहा है। ऐसा लग रहा है कि उसकी नजर उपनिवेशवादी इजरायली सैनिकों को भेद रही है। आईडीएफ सैनिक ने स्वयं फोटो प्रकाशित की। उसे इस बात का एहसास नहीं था कि फिलिस्तीनी कैदी का घूरना मुक्ति की इच्छा का प्रतीक बन जाएगा। हैशटैग फ्री पैलेस्टाइन। फिर एक और पोस्ट लिखते हैं कि इस समय पैलेस्टीन रेसिस्टेंस गाजा में ताल अल हवा क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र और अल अक्सा विश्वविद्यालय क्षेत्र के पास आईडीएफ से भयंकर युद्ध में उलझा हुआ है। आईडीएफ रैंक में कई घायल और कुछ मारे जा चुके हैं। उसके बाद मिस, मिश्रा अमरेश ही लिखते हैं कि यमन के साथ संघर्ष के बाद BRITAIN ने अपना विध्वंसक विमान वापस बुला लिया। BRITAIN अपने एक विध्वंसक जहाज एचएमएस डायमंड को रेड सी से हटा रहे हैं क्योंकि उस पर यमन की ओर से तीन अलग-अलग हमले हो चुके हैं। विध्वंसक पर हमले भी यमन ने मिसाइलों और ड्रोन द्वारा हमला किया था, जिससे विध्वंसक को नुकसान पहुंचा। BRITAIN का दावा है कि वह उसे तकनीकी कारणों से वापस ले रहा है, पर हम हकीकत जानते हैं। वाजिद खान इस पर पोस्ट करके लिखते हैं कि कताइब अल कसम और कताइब अल मुजाहिदीन ने दक्षिणी गाजा शहर में एक इजरायली अपाचे हेलीकॉप्टर को मार गिराया। यह ऑपरेशन रूस निर्मित सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल सैम सात से अंजाम दिया गया। याद रखिए कि गाजा मुजाहिदीन को हेलीकॉप्टर के सहित कुल 75 इजरायली विमानों ने निशाना बनाया। हमने आपको तमाम चीजें इसमें पढ़ के भी बता दी हैं और जो पूरी जो खबर है हमको, हमने आपको पूरी खबर बता दी है। तो आपको क्या लग रहा है कि जो युद्ध विराम जो है ये कब तक होगा, क्योंकि लगातार जो है चार महीने से ज़्यादा हो चुके हैं, इसमें युद्ध विराम लगने को नहीं आ रहा है। जो आम नागरिक हैं वो इसमें बर, आम नागरिक वो इसमें पिसते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन वही हमास भी जो है वो इसराइल पे भारी पड़ रहा है। इस पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।